नमो बुद्धाय। उन तथागत महामानव, महाज्ञानी, महाकारुणिक सम्मा संबुद्ध भगवान बुद्ध के चरणों में मेरा सादर प्रणाम, जिन्होंने महाकारुणिक भगवान बुद्ध से मुलाकात करवाएं तथा उनके धर्मों से हमें परिचित करवाएं, उन कल्याण मित्र गुरु भंते जी के चरणों में मेरा सादर प्रणाम। ज्ञानी पुण्यवान सज्जनों, भाई एवं बहनों, आज अति विशेष का दिन है, बहुत बड़ा दिन है, आश्चर्य दिन है, अद्भुत दिन है और बहुत सुंदर दिन है आज। क्यों? क्योंकि आज के दिन ही उन महामानव तथागत सम्मा संबुद्ध महाकारुणिक भगवान बुद्ध का जन्म हुआ। धरती डोल उठा, खुशी से नाच उठा, क्योंकि भगवान बुद्ध बताएं, एक पुग्गलो भिक्खवे उपज्यमानो उपजति बहुजन हिताय बहुजन सुखाय अत्था हिताय सुखाय देव मनुष्यान। एक पुद्गल है जो बहुत सारे देव मनुष्यों को हित सुख के लिए, कल्याण मंगल के लिए जन्म होता है। वो एक पुद्गल कौन है? तथागतो भिक्खवे अरहतो सम्मा संबुद्ध, तथागत सम्मा संबुद्ध। लुम्बिनी साल वृक्ष के नीचे धरती को कंपा करते हुए दस पारमी, दस उपपारमी, दस परमार्थ पारमी पूरा करते हुए, इसका मतलब जमीन में मिट्टी जितना है उससे ज़्यादा शरीर का मांस दान देकर, समुद्र में खूब पानी से ज़्यादा खून दान देकर, आसमान में ताराओं से ज़्यादा अपना आँख दान देकर पारमिता पूरा की, दान पारमी, सील निष्कर्म आदि पारमिता पूरा की, सम्मा संबुद्ध बनने के लिए वो अंतिम जन्म जन्म लिए। तो धरती नहीं कांपेगा, धरती खुशी मचाया, फूल खिल उठा। जन्म लेने के साथ साथ सात कदम चले, क्योंकि वो सामान्य व्यक्ति नहीं थे, महापुण्यशाली थे। और जन्म लेने के साथ सात कदम चलकर हाथ उठा उठाकर बोले, अग्गो हमस मिलोकस, जेठो हमस मिलोकस, सेठो हमस मिलोकस, अयम अंतिमा जाति नत्ति दानी पुनर्भवती। हम इस दुनिया में अग्र हैं, श्रेष्ठ हैं, ज्येष्ठ हैं, मेरा ये अंतिम जन्म है, फिर जन्म नहीं होगा करके वचन निकाला, निकल गया। देखिए, एक छोटा सा जन्म हुआ बच्चा सा, सामान्य बात नहीं करता है, लेकिन बोधिसत्व जन्म के साथ बात की, क्योंकि मानव नहीं महामानव तथागत सम्मा संबुद्ध का जन्म हुआ। जिस लुम्बिनी में साल वृक्ष के नीचे जिस पुण्य भूमि में जन्म लिए, उस पुण्य भूमि को मेरा कोटि कोटि प्रणाम।
तथा मार को हराकर बिना गुरु के उपदेश चार आर्य सत्य को बोध की, राग द्वेष मोह माया घमंड आदि को नष्ट कर, अकुशल को नष्ट कर पूरी तरह सम्मा संबुद्ध प्राप्त किए बोध गया में बोधवृक्ष के नीचे निरंजना नदी के किनारे। जो इच्छा था उनका पारमिता पूरा की, चार असंख्येय और एक लाख कल्प, अनंत कल्पों कल्प तक पारमिता पूरा किए, जो प्राप्त करने के लिए वो बोधवृक्ष के नीचे प्राप्त हुआ। सोचिए कितना बड़ा खुशी का दिन है। उस दिन वो सम्मा संबुद्ध बनने के बाद फूल, जंगल का सारा फूल खिल गया, फल पूरा उपज गया, पूरा खुशी हो गया, धरती कांप उठा, डोल उठा, खुशी से नाच उठा। देव मनुष्य का देवताओं खुश हुए। इसलिए उन जहाँ जिस वज्रासन भूमि में जिस जगह पे बैठकर सम्मा संबुद्ध प्राप्त किए, उस वज्रासन भूमि को मेरा कोटि कोटि प्रणाम। तथा तथागत महाकारुणिक भगवान बुद्ध जी दिया बुझना जैसा देव मनुष्यों को कल्याण कर, धर्म उपदेश कर परिनिर्वाण को प्राप्त कर ली। धरती भी कांप उठा, रो उठा, बर्दाश्त नहीं हुआ धरती को भी। इसके बाद फूल झर गया, फल झर गया, आंधी तूफान, इस देव मनुष्यों को कल्याण करने वाला एक नेत्र ही बचा हुआ था, वो बुझ गया, बंद हो गया। एक दिया जल रहा था, वो दिया बुझ गया जो आलोक देता था पूरा दुनिया को, परिनिर्वाण पा ली। जिस दो साल वृक्ष के नीचे कुशीनगर में जहाँ परिनिर्वाण पाए, उस भूमि को मेरा कोटि कोटि प्रणाम। इसलिए उस भूमि को जहाँ देव मनुष्यों को कल्याण कर परिनिर्वाण पाए, धर्म को बताकर, अनित्य दुख अनात्म बताकर परिनिर्वाण पाए हैं, उस जगह को याद करते हुए आप लोग धर्म के रास्ता पे जाइए, धर्म मनन कीजिए। इसलिए आज हम आपको बहुत सुंदर विस्मित कारण बताने जा रहे हैं महाकरुणा के बारे में। साम-, सामान्य लोग को सुनने को नहीं मिलता है। भगवान बुद्ध वज्रासन के बोधवृक्ष के नीचे महाकरुणा ज्ञान उत्पन्न हुआ लोगों के प्रति। वो करुणा, महाकरुणा क्या है हम आपको बताते हैं। सामान्य करुणा लोग आप जानते होंगे, अ, आजकल को करुणा के बारे में बात ही क्या है करना। लोग का मन, अ, मतलब जानवर जैसा हो गया है, दया करुणा का नाम ही नहीं बचा है। लोगों को लूट कर, मार कर, छीन कर पीट कर खाने का समय आ गया, जीवन बिताने का समय आ गया। दया करुणा का बात पे मजाक उड़ाता है लोग। लेकिन इस दुनिया में पुण्यवान है कुछ लोग बचा हुआ जो दया करुणा का बात करते हैं, उसको अनुभव करते हैं, उसको पालन करते हैं। तो उस दया करुणा मतलब क्या होता है हम आपको बताते हैं। दूसरे को दुख देखकर, दूसरे को पीड़ा देखकर हृदय कंपा होता है, दिल कंपा होता है, मदद करने का मन आता है। ये दुख से निकल जाता तो कितना अच्छा रहता करके मन में आता है। दूसरे को दुख पीड़ा दी हृदय पिघल जाता है, मन खुश नहीं होता है, मन दुख होता है। ये करुणा का स्वभाव है। तो इस दुनिया में सबसे अपने एक व्यक्ति है माँ, जो पुत्र के प्रति बहुत करुणा है, बहुत करुणा। वो करुणा कितना है, आ, माँ जब पुत्र कुछ बीमार पड़ता है, कुछ होता है, तो माँ भी दुखी होता है, माँ को बचाने के लिए पूरा कोशिश करता है, दिल कंपा होता है। वैसे सारे प्राणियों के प्रति आप करुणा करिए। लेकिन ये सब करुणा सामान्य करुणा है। आपको महाकरुणा के बारे में हम अभी बताएं कहाँ है। महाकरुणा तथागत भगवान बुद्ध के पास सिर्फ होता है। सोतापन, सकदागामी, अनागामी लोग के पास भी महाकरुणा नहीं, सिर्फ तथागत सम्मा संबुद्ध के पास है। महाकरुणा विस्मित है, विस्मित है, क्योंकि इस दुनिया में भगवान का महाकरुणा कैसे आता है? देखिए, इस दुनिया में देखते हैं समाधि में आकर पूरा ब्रह्मांड को कि इस दुनिया में सारे लो, लोग राग द्वेष मोह से जल रहा है। इससे कैसे इस जलते हुए आग को बुझाएगा? भगवान के मन में करुणा उत्पन्न होता है। लोग राग द्वेष मोह में बंधा हुआ है, इससे कैसे सुलझेगा? भगवान बताए अंतो जटा बही जटा जटाए जटिया पजा। ये अंदर भी जंजाल बाहर भी जंजाल, बाहर अंदर दोनों जंजाल में फंसा हुआ है लोग, राग द्वेष मोह नाम का जंजाल में। लोग को राग द्वेष मोह भगवान देखते हैं समाधि में, राग द्वेष मोह नाम का भाला चुभा हुआ है दिल में, उसको देखने के बाद भगवान के दिल में महाकरुणा उत्पन्न होता है। क्यों? क्योंकि भगवान बुद्ध देखते हैं कि भगवान बुद्ध ही एक ऐसा व्यक्ति है जो उस भाला को निकालने का तरीका बताते हैं, छुपा हुआ भाला को, उस अग्नि को, राग द्वेष मोह नाम का अग्नि को बुझाने का तरीका बताते हैं। धर्म बताने का तरीका सिर्फ भगवान बुद्ध जानते हैं। देखते हैं मेरे अलावा कोई दूसरा कोई नहीं है जो राग द्वेष मोह नाम का अग्नि को बुझा सके। धर्म बताकर उनके दिल में महाकरुणा उत्पन्न होता है। लोग अविद्या अंधकार में डूबा हुआ है, बहुत अंदर अंदर में डूबा हुआ है, मोह माया में डूबा हुआ है, तन्हा में बंधा हुआ है, ये सब प्राणी ये सबसे कैसे छुटकारा पाए करके दिल में करुणा उत्पन्न आता है। भगवान बुद्ध को ही ये धर्म बताकर छुटकारा पा सकता है, इसीलिए करुणा आता है और किसी को नहीं कर सकता, एक ही है। बाकी लोग को खाना, खाना का कमी है तो खाना बहुत दुनिया में सब लोग दे सकता है, प्यार का कमी है तो बिस्कट का कमी है तो घर का कमी है तो सब दे सकता है, लेकिन ज्ञान मुक्ति का मार्ग सिर्फ तथागत सम्मा संबुद्ध ही दे सकते हैं। इसीलिए उन तथागत सम्मा संबुद्ध जैसे में लोग आजकल लोग सुंदर सुंदर रूप के पीछे, शब्द के पीछे, सुंदर गंध सुगंध के पीछे, सुंदर सुंदर खाना के पीछे, अच्छा अच्छा खाना के पीछे, स्पर्श के पीछे, एक एक विचारों में डूबा हुआ है, उसके पीछे जाकर अकुशल कर रहा है, क्रोध गुस्सा में डूबा हुआ है, आलसी में डूबा हुआ है, एक एक विचारों में डूबा हुआ है, अपना अपना दुनिया में एक एक दूसरे को शक संदेह करके रह रहा है जीवन। ये सबसे कैसे छुटकारा पाए भगवान बुद्ध? ये सब देखने के बाद महाकरुणा उत्पन्न होता है। ये महाकरुणा उत्पन्न होने के बाद भगवान बुद्ध इसीलिए तो बताते हैं हम आपको, और कहानी इसके तरीके समझाएंगे बहुत सुंदर से, ध्यान से अंतिम तक सुनिए, आपको दिल में बहुत बड़ा श्रद्धा उत्पन्न होगा, बहुत बड़ा श्रद्धा, क्योंकि महाकरुणा ये सामान्य नहीं है। जैसे में भगवान बुद्ध का जो करुणा है वो सबके प्रति सामान्य बरसता है। चाहे भगवान का करुणा कैसा है देखिए, चाहे अमीर हो या गरीब, या भिखारी हो या राजा, या सुंदर हो या कुरूप, ऊंचा हो या नीचा, कोई भी हो, हत्यारा हो, चोर हो, गणिका हो, चुगलखोर हो, नशेबाज हो, सबके प्रति सामान्य करुणा भगवान के प्रति रहता है, भगवान लोगों के प्रति। जैसे सूरज रोशनी सबको सामान देता है, वैसे ही भगवान बुद्ध के करुणा सबके बराबर रहता है, सबके दिलों के प्रति। हमेशा नेत्र, दो नेत्र करुणा से भींगा हुआ रहता है, बिना करुणा एक पलक भी नहीं झुकता है, उठता है। हमेशा करुणा मैत्री से आंख देखते हैं लोग। तो भगवान बुद्ध महाविस्मित पुरुष है, महापुरुष है, महाज्ञानी है। इसीलिए तो देवदत्त जो भगवान बुद्ध को काटने के लिए, मारने के लिए पूरा ट्राई कर रहा था, कोशिश कर रहा था, उनको भी भगवान ज्ञान बताने के लिए पूरा कोशिश कर रहे थे, सुधारने के लिए। जैसे राहुल बोधिसत्व का पुत्र के प्रति जो करुणा है भगवान को, और सारिपुत्र के प्रति जो करुणा है, वैसा ही करुणा देवदत्त के प्रति था।
विस्मित नहीं है क्या? सोच भी सकते हैं हम लोग? हम लोग सपना से भी नहीं सोच सकते हैं करुणा का बात के बारे में। हम लोगों का करुणा तो, सामान्य लोगों का करुणा तो सिर्फ परिवार के पास है, मित्रों के पास है, और दोस्त यार जान पहचान के पास सिर्फ करुणा छिपा हुआ है, उससे आगे नहीं जाता है, उसके आगे बहुत कम लोग को जाता है। लेकिन भगवान बुद्ध का करुणा तीनों लोकों में जाता है, एक भी जगह छिपा हुआ नहीं है। आश्चर्य नहीं है? हत्यारा जो तलवार उठाकर हजारों का गला काट दिया, अंगुली का माला पहना, उसके प्रति भी करुणा उत्पन्न हुआ भगवान को। उनको बचाने के लिए सीधा गए भगवान, धर्म बताएं, धर्म सुनकर अंगुलीमाल, धर्म सुनकर अहिंसक हो गया, अरहंत मुनि बन गया। देखिए, दुष्ट से मुनि कौन बनाया, अहिंसक कौन बनाया? तथागत। कितना करुणा है उनके पास। एक स्त्री, एक औरत जो अपना माँ खो देने के कारण उसी दिन अपना पति, दो बच्चा और भाई खो देने के कारण उसके दुख से, शोक से, पीड़ा से पागल हो गई थी। कितना पागल कि वो पता नहीं वो क्या कर रही है। वो अपना कपड़ा फाड़ कर, चीर कर, वो नंगी रास्ता रास्ता दौड़ी, भागी, धूल उछाल रही है, लोग पत्थर मार रहे हैं, कोई समझाने वाला नहीं, पागल हो गई वो। कौन है? पटाचारा। जब भगवान का करुणा उस पे गिरा, भगवान के चरणों में गिरा, तो भगवान बुद्ध बहुत करुणा से बात की, बहन होश में आओ, बहन होश में आओ। बोलने के साथ साथ पटाचारा का होश आ गया। भगवान धर्म बताएं, भिक्षुनी बन गई, अरहंत हो गई। एक, एक माँ जो बच्चा को गले में लगाकर, मरे हुए बच्चा को छाती से लगाकर उसे जिंदा करने के लिए घर घर गया, गांव गांव दौड़ी, रास्ता रास्ता, शहर शहर दौड़ी, मेरा बच्चा को बचा दो, अरे मेरा बच्चा को बचा दो, अरे मेरा बच्चा को बचा दो, कोई नहीं है बचाने वाला, अरे मेरा बच्चा को बचा दो। रोते हुए रास्ता रास्ता गया। भगवान बुद्ध ही एक ऐसा व्यक्ति है जो सबके दुख शोक को दूर करने वाला है, करुणा मैत्री से भरे हुए हैं। भगवान बुद्ध का करुणा सागर जैसा है, आसमान में आसमान जैसा है, धरती मिट्टी जैसा है। नहीं, उससे भी ज्यादा बोलेंगे तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि धरती का मिट्टी का सीमा है, समुद्र का पानी का सीमा है, हिमालय पर्वत का सीमा है, लेकिन भगवान बुद्ध का करुणा का कोई सीमा नहीं है, अनंत करुणा है। तो स्त्री को देखने के बाद किसा गौतमी को देखने के बाद भगवान करुणा धारा आया। भगवान बताएं हम तुम्हारा बच्चा को हम सुखी कर देंगे, सीधा बच्चा हम सुखी कर देंगे, वो बच्चा को नहीं माँ को सुखी कर देंगे, मन में था भगवान का। भगवान बताएं जाओ किसा गौतमी, जो घर से नहीं मरा है वो घर से सरसों लेकर आओ, हम सुखी कर देंगे, जिंदा कर देंगे, होश मिला देंगे। किसको? माँ को लाने के लिए वो बात चल रहा है। भगवान जानते हैं मर गया बच्चा, लेकिन उससे सीधा नहीं बता सकते हैं। वो घर घर दौड़ी दौड़ी गई, कहीं भूखे है सुबह से, कई दिनों से, घर घर गई, अरे बहन सरसों दो में मुझे थोड़ा मांगी, कोई मारा तो नहीं है, मर गया। दूसरा घर मर गया, तीसरा घर मर गया, होश आ गया। बच्चा फेंक कर भगवान के चरणों में गिर गया। चरणों में गिरकर भगवान से विनती किया, भगवान हमें चीवर दीजिए, प्रवज्ञा कीजिए। भिक्षु बन गई, भिक्षुनी अरहंत हो गई। उस भिक्षुनी लोग को इतना ऊपर, स्त्री लोग को कौन लेकर गया? लोग जानता नहीं आज के दो लोग, डेट के लोग। स्त्री को इतना ऊपर स्थान कौन दिया? स्त्री पहले नीच जैसा मानता था लोग, स्त्री को कोई जगह नहीं था, नौकर जैसा, दास जैसा रखता था लोग, बाहर निकालना माना है, काम को फ्री रिलैक्स नहीं था। स्त्री को आ, सबसे पहला गौरव दी भगवान बुद्ध, सबसे पहला, क्योंकि भगवान बुद्ध स्त्री को भिक्षुनी बनाए। उस समय युग में कैसा स्त्री के पर के ऊपर अत्याचार था आप लोग को पता नहीं, लेकिन भगवान बुद्ध देखिए स्त्री एक धम्म दीना भिक्षुनी जो प्रवचन देती है, लोग वसी हो जाता है सुनकर, सिर तक नहीं लाता है, हाथ खोलकर हाथ जोड़कर सुनती है। ऊंचा आसन पे बैठकर नीचे सब पुरुष लोग को, स्त्री सब लोग को प्रवचन दे रहे। एक स्त्री भिक्षुनी धम्म दीना सुनकर लोग साधु करके वंदना करके जाता है। इस उस स्थान पे कौन लेकर गया? भगवान बुद्ध, भगवान बुद्ध का धर्म। इसलिए आप लोग भगवान बुद्ध का शरण में जाइए, शरण में जाइए। इसीलिए आप लोग समझ जाइए हम सभी लोग का करुणा के बारे में कितना अल्प है, कितना थोड़ा है। हम लोग का करुणा एक बूंद पानी जैसा है तो भगवान का करुणा सागर से भी ज्यादा है। हम लोग का करुणा एक कंकड़ जैसा है तो भगवान बुद्ध का करुणा हिमालय पर्वत से भी ज्यादा है। हम सभी लोग का करुणा एक मिट्टी का गोला जैसा है तो भगवान का करुणा धरती मिट्टी से ज्यादा है। नाप नहीं सकते हैं।
इसीलिए वो आप लोग को करुणा उत्पन्न करवाना है तो करुणा मैत्री पाना है तो भगवान बुद्ध के शरण में जाइए, श्री सद्धर्म के शरण में जाइए, आर्य महासंघ के शरण में जाइए, आपको करुणावान बन सकते हैं। और एक विशेष कारण देखिए, भगवान का करुणा, भगवान चाहे ठंडा हो या गर्मी, बरसात हो या धूप, या कहीं भी कुछ भी हो, भगवान का करुणा में कोई कमी नहीं होता। भगवान समाधि में आकर देखते हैं, सुबह दो बजे उठ उठकर भगवान समाधि से देखते हैं आज किसको हम मदद करें। सबसे पहला उठकर करुणा से देखते हैं लोक सत्व को। सोचिए कितना आश्चर्य है। भगवान बुद्ध एक कभी कभी भगवान बुद्ध को अगर एक दिन भगवान बुद्ध ठंडा में जो बर्फ गिर रहा है पेड़ के नीचे बैठे हुए हैं, क्योंकि एक आदमी आने वाला है उनको प्रवचन देने के लिए। देखिए करुणा विस्मित है, हम लोग सोच भी नहीं सकते, सोच से परे है। एक एक दिन काशी भारद्वाज ब्राह्मण, उनको देखे इर्द से उनके पास पुण्य है, समाधि में आकर देखें तो वो देखे कि वहां जाने के बाद खाना नहीं मिलेगा, भूखे रहना पड़ेगा। फिर भी करुणा भगवान का तो अपरंपार है, अनंत है। सीधा गए, खाना त्याग कर उनको बचाना है। उनके पास चले गए, जाकर बात किया, तुम जवान हैं, तुम अपना खेत करो, अपना किसान का काम करो, हम अपना करते हैं करके बातचीत चला, बहुत लंबा चौड़ा। भगवान बता हम भी किसान हैं, धर्म का खेत करते हैं, ये वो। तो फिर अंत में धर्म से सुधर गया, अरहंत बन गया वो काशी भारद्वाज। उस दिन भगवान भूखे रहे। सोचिए, विस्मित नहीं है भगवान का पुण्य कमी नहीं है, लेकिन लोग करुणा के चलते कुछ भी करते हैं। भगवान बुद्ध खाली पैर गए हैं, चप्पल नहीं, छाता नहीं, हाथ में पानी का बोतल नहीं, पैदल चले हैं लोगों का कल्याण मंगल के लिए, हित सुख के लिए। एक बाबा, उसका नाम था जम्बुक, पचपन साल तपस्या किया एक पैर पे खड़ा रहकर। वो बचपन में उसको घर से बाहर निकाल दिया क्योंकि वो टॉयलेट खाता था, आदत बन गया टॉयलेट खाने का, बाहर निकाल दिया। जब बाहर गया तो तपस्या करने लगा एक पैर पे। रात में चोरी चोरी टॉयलेट खाता था और दिन में एक पैर पे रहकर तपस्या करता था। लोग सब लोग उसके चरणों में गिर जाता था, ये तो खाना नहीं खाता है, ये आश्चर्य बाबा है करके नमन करके झुक कर पूजा करके जाता था। पूरे पचपन साल तक वो किया। भगवान उनके प्रति करुणा बरसाएं। उनके पास जाकर रात में जाकर धर्म बात चर्चा की, धर्म बताएं, समझाएं। भिक्षु बन गया, अरहंत हो गया। विस्मित है उनका करुणा।
विस्मित है। जो झाड़ू लगाता था सुनीत, टॉयलेट उठा कर लेकर जाता था, नाली साफ करता था, उनको भी भगवान का करुणा बरसा। आओ सुनीत, buddha saasan में आओ, चीवर पहन लिया, अरहंत बन गया। भगवान का करुणा विस्मित नहीं है क्या? भगवान बुद्ध, देखिए एक दिन एक सुंदर घटना, एक दिन भगवान बुद्ध श्रावस्ती में जब वर्षावास खत्म होने के बाद चारिका के लिए निकल रहे थे भिक्षु संघ के साथ, तो कौशल राजा बताए, हे भगवान आप मत जाइए, भगवान आप रुकिए। भगवान नहीं माने। फिर अनाथ पिंडिक सेठ जी बताए, हे भगवान आप मत जाइए, भगवान आप भगवान यहाँ रुकिए। नहीं सुने, भगवान जाएंगे बोले। इसके बाद फिर विशाखा महाउपासिका बोली, इसके बाद बड़े बड़े उपासक उपासिका लोग सब लोग बोले, लेकिन भगवान नहीं माने, जाने के लिए तैयार। जब सब तैयारी चल रहा था तो अनाथ पिंडिक सेठ जी घर जाकर बहुत दुखी में बैठे हुए थे, भगवान जा रहे हैं चारिका में। तो उनका एक दासी था जिसका नाम पुन्ना। पुन्ना दासी बोले, हे सेठ जी आप क्यों बैठे हुए हैं दुखी उदास? बता रहे दासी छोड़ो, नहीं बताई बताई। आ, तो बताया, हाँ दासी भगवान बुद्ध चारिका के लिए जा रहे हैं, जो उनको रोकने के लिए पूरा कोशिश किए पर रुके नहीं, जाएंगे बताएं। तो बताया पुन्ना बताई, हे सेठ जी अगर हम रोक देंगे तो हमें क्या लाभ होगा? अरे पुन्ना तुम क्या बोल रही है? फिर बताया, नहीं नहीं सेठ जी बताइए, हम रोक देंगे तो हमें कुछ देंगे आप? हाँ देंगे, तुमको दास भाव से मुक्त कर देंगे, तुमको आज़ादी दे देंगे। उसको खुशी, इतना खुशी आया, इतना खुशी आया, जी महाराज हम कोशिश करते हैं। दौड़ दौड़ के गई और भगवान के चरणों में गिर गया, हाथ जोड़कर बताया, हे भगवान, हे भगवान आप चारिका में मत जाइए, हे भगवान आप रुकिए। इसके बाद भगवान बुद्ध बताएं, क्यों पुन्ना, तुम्हें इससे क्या लाभ है, तुम्हें इससे क्या लाभ है पुन्ना? बताए, हे भगवान हमें इससे यही लाभ है कि हमें दास भाव से मुक्त हो जाएगा, आज़ादी मिल जाएगा, हमें धर्म की रास्ता पे जाने में, पुण्य करने में और सील आदि पालन करने में बहुत आसान होगा। वो बात सुनकर भगवान के दिल में करुणा जागा, भगवान रुक गए। बाद में वो पुन्ना दासी भिक्षुनी बन गई, अरहंत हो गई।
सोचिए, विस्मित नहीं है क्या? विस्मित है, अति विस्मित है, अति विस्मित है। और क्योंकि भग एक अरहंत मुनि जी बताते हैं, एक राजा को बता रहे हैं, तो भगवान का करुणा विस्मित मतलब भगवान चाहे तो कि कोई व्यक्ति हृदय भगवान को देखकर अगर मार्ग फल लाभी हो जाएगा तो सोतापन आदि धर्म का बोध करेगा तो हम हृदय भगवान दिखाने में थोड़ा भी लेट नहीं करेंगे। तो सोचिए कितना करुणा था भगवान में, कितना करुणा था। जानवर से लेके हर प्राणी के प्रति करुणा। नालागिरी हस्ती जो शराब पिलाकर आदि चंड बनाकर भगवान के सामने छोड़ दिया, भगवान उसके प्रति भी करुणा मैत्री बरसाएं। धूल जैसा गिर गया नीचे चरणों में भगवान के। ऐसे ऐसे बहुत हुआ घटना, जानवर लोग के सारे प्राणियों के प्रति भगवान मैत्री, सारे प्राणियों के प्रति। विस्मित नहीं है क्या? क्योंकि भगवान बुद्ध रोज सुबह दो बजे उठकर समाधि में आके करुणा समाधि में सबसे पहले करते हैं लोगों को आज किसको किसको हम मदद करेंगे करके देखते हैं, किसके पास पुण्य है धर्म बोध करने का। कितना विस्मित है भगवान बुद्ध। सोचते हैं अहं चम्मी तिन्नो लोको आतिन्नो, हम ये दुख भरी संसार भवसागर से पार हो गए, ये दुनिया अभी भी दुख में डूबा हुआ है। अहं चम्मी मुक्तो, हम ये दुख भरी संसार से मुक्त हो गए हैं, लोक सत्व अभी भी इस दुख में डूबा हुआ है। अहं चम्मी संतो लोको आसंतो, हम पूरी तरह शांत हो गए हैं, लोक लोक सत्व अभी भी अशांत है। अहं चम्मी परिनिब्बुतो लोक सत्व अपरिनिब्बुत लोको, अभी भी हम परिनिर्वाण के लिए तैयार हैं, निर्वाण प्राप्त किए हैं, लोग अभी भी पर अपरिनिर्वाण है, मुक्ति के लिए नहीं है। इसीलिए भगवान के दिल में महाकरुणा आता है, क्योंकि भगवान देखते हैं जाति भी दुखा, जरा भी दुखा, व्याधि भी दुखो, मरणम भी दुखं, अप्पिये ही संपयोगो दुखो, पिये ही विपयोगो दुखो, यम पिंचन नलभति तम पि दुखं, संकित्तेन पंच उपादानस्कंध दुखा। जन्म लेना दुख है, बूढ़ा होना दुख है, बीमार पड़ना दुख है, प्रिय चीज से अलग होना, अप्रिय चीज से संगत होना और इच्छा चीज ना मिलना, ये सारा दुख से मुक्त करने के लिए भगवान बुद्ध मुक्त हो गए हैं। ये लोक सत्व को मुक्त करने के लिए सिर्फ भगवान बुद्ध ही मार्ग बता सकते हैं। भगवान के दिल में करुणा जागता है।
दिन हो या रात, हर समय लोगों को मदद करते हैं। इसीलिए आप लोग दिल में करुणा जगाइए। करुणा जगाना है तो ऐसे ही नहीं जगेगा। जो करुणा को परिपूर्ण की, जो करुणा को अंत तक पहुंच गए, जो महाकारुणिक है, उन तथागत भगवान बुद्ध के शरण में जाइए। सबसे पहले श्री सद्धर्म के शरण में जाइए, आर्य महासंघ के शरण में जाइए, तभी आप करुणावान बन सकते हैं। आप अपने दिल में करुणा जगाइए, बाहर नहीं। भगवान बुद्ध देखिए करुणा कैसा है। एक भंते जी जिसका नाम तिस्स, वो बीमार से पीड़ित था, बेड पे पड़ा हुआ, उसके शरीर में फोड़ा आ गया। पहले तो सरसों का दाना जैसा, धीरे धीरे मूंग का दाना जैसा, इसके बाद सीम का बीज जैसा, इसके बाद धीरे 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 आंवला जैसा, इसके बाद बेल का फल जैसा, बड़ा बड़ा शरीर में पूरा दाना फूट गया और पूरा पीप बह रहा है, पूरा गमक रहा है, सूख कर शरीर में सट गया, दुर्गंध उठ नहीं पा रहा है, कोई देखने वाला नहीं है। उसका नाम बाद में पूतिगत से आ गया। भगवान दिव्य समाधि से देखते हैं किसको आज मदद करेंगे, वो भिक्षु नजर आ गया तुरंत। भगवान बुद्ध आनंद भंते के कहें चलो आनंद, आए आनंद भंते के साथ। वो भंते जी के पास गए, भंते जी को भगवान अपना हाथ से उठाएं, चीवर उतारें, आनंद को बोले चीवर साफ करो, गर्म पानी लाओ आनंद, गर्म पानी लेकर आए। वो, वो उस, उनको बाहर निकाल कर पकड़ को उठाकर स्नान करवाएं। भगवान बुद्ध अपना हाथ से गर्म पानी डालें, साफ किए और आज चीवर सुखाकर पहनाएं। भगवान धर्म बताएं। वो पूती गति से भंते जी अरहंत हो गए। देखिए भगवान का महिमा, भगवान का करुणा। नहीं जाते तो वो दुखी होकर बीमार से सूख कर वहीं पर मर जाता। आशीर्वाद दिए, खर और धर्म बताएं, तुरंत निरोगी हो गया, अरहंत हो गया। कुछ समय बाद परिनिर्वाण हो गया। तो देखिए भगवान का करुणा आश्चर्य है। भगवान बुद्ध बोलते हैं यो गिलानंग उपट्ठई सो मांग उपट्ठई, सो मांग उपट्ठई यो गिलान उपट्ठई। जो मुझे सेवा करना चाहता है वो बीमारी को सेवा करो, बीमारी को सेवा करेगा तो मुझे सेवा करना जैसा होगा। भगवान बुद्ध वचन बताएं। देखिए भगवान का करुणा कैसा है, वचन वचन में देखिए, एक एक वचन में करुणा है, एक एक वचन में करुणा है, एक एक आंख का पलक में करुणा है, एक एक कदम में करुणा है। मतलब इतना करुणावान है।
इतना करुणावान है भगवान बुद्ध। करुणा के बारे में देखेंगे तो बताएंगे तो देखिए एक दादी जो मरने वाली थी, कुछ देर बाद भगवान देखे अरे मरकर नरक जाने वाली है, दुर्गति। आ मुगलान भंते को बोला, मुगलान जाओ चलो इस दादी के पास, सामने एक दादी है, वहां पर गए। वो दादी को मुगलान भंते जी बताएं, दादी जी देखिए तथागत भगवान बुद्ध को देखिए, खुश होइए, श्रद्धा उत्पन्न कीजिए, कोई छोटा मोटा व्यक्ति नहीं है, पूरे तीनों लोक का शास्ता, पूरे ब्रह्मांड का महान उत्तम श्रेष्ठ तथागत सम्मा संबुद्ध है। तो वो खुश हो गई दादी, तो कुछ समय बाद मर गई, दिव्य लोक गई। तो देखिए कितना आश्चर्य है, अद्भुत है, विस्मित है। एक भंते जी चूल पंथक महापंथक दो भाई था। महापंथक भंते जी चूल पंथक भंते जी को पढ़ाते थे, धर्म बताते थे। तो धर्म बताते बताते महापंथक भंते उनको गाथा लिख कर दी कि तुम ये याद करो और हमें सुनाओ। तो चूल पंथक भंते जी याद कर रहे हैं, याद कर रहे हैं, याद कर रहे हैं, याद नहीं हो रहा है। पहला लाइन याद करते हैं, दूसरा लाइन भूल जाते, याद करने से पहला भूल जाते हैं, तीसरा पढ़ते हैं तो चौथा भूल, दूसरा भूल जाते हैं। ऐसे पूरे चार महीना चला गया, चार गा लाइन का गाथा याद नहीं हुआ। देखिए किसी को स्मरण शक्ति नहीं है करके हम लोग नहीं बोल सकते, उसके पास प्रज्ञा नहीं है, उसके पास पुण्य नहीं है। देखिए आगे क्या हुआ। <clears throat> उनका भैया बोला तुम्हारे पास पुण्य नहीं है, तुम जाओ घर, तुम्हें एक गाथा याद नहीं होता है तो तुम कैसे धर्म का बोध करेगा, जाओ घर जाकर पुण्य करो, माँ पिताजी को सेवा करते हुए रहो। जाने के लिए बोल दिया निकलो बाहर जाओ। तो जाने के बाद बाहर दरवाजा पे रो रहा था चूल पंथक भंते जी, सामने भंते जी रो रहा है, रो रहा है बहुत जोर से। भगवान करुणा नेत्र में चूल पंथक आ गए, वहां पर गए भगवान, क्या हुआ चूल पंथक? भैया घर जाने के लिए बोले भगवान, भैया कौन है, ये तो buddha saasan मेरा धर्म हम बता रहे हैं, तुम रुको करके सिर पे हाथ लगाकर प्यार से बात करके हाथ से पकड़ कर अंदर लेकर गए। भगवान प्यार से बात की, धर्म बताएं, रज्जु हरना रज्जु हरना, कपड़ा को छूने के लिए बताएं, रगड़ने के लिए उजला कपड़ा को, और वो कपड़ा गंदा हो गया धीरे धीरे, उसको अनित्य का बोध होने लगा, धर्म बताएं, अरहंत मुनि बन गया। देखिए भगवान का, भगवान कितना सूक्ष्म से ज्ञान बताते हैं तरीका।
विस्मित नहीं है, अति विस्मित है, अति विस्मित है। क्योंकि राग द्वेष मोह में डूबे हुए लोगों को कैसे पार करना है, कैसे भवसागर पार करना है, कैसे ले जाना है, भगवान को पूरा मालूम है। कैसे धर्म, किसको क्या धर्म बताना है। एक उदाहरण देते हैं। एक डॉक्टर है, वो डॉक्टर हर बीमार का दवा जानता है, हर बीमार का दवा। उसके सामने वो जाते समय एक रोगी सामने आ गया। वो रोगी बीमार पड़ के पूरा बीमार से पीड़ित है, तो अच्छा डॉक्टर है, उसे देखने के साथ साथ एक दवा तुरंत मन में आता है, ये दवा खाने को जल्दी ठीक हो जाएगा, ये जल्दी ठीक हो जाएगा। क्या उनको बताने का मन नहीं आएगा? तुरंत बताने का मन आएगा। वैसा ही है तथागत सम्मा संबुद्ध। इस ब्रह्मांड का एक ही डॉक्टर है जो मन को राग द्वेष मोह को पूरी तरह नष्ट करने का तरीका बताए, मन को शुद्ध करने का तरीका बताए, मन को शांत करने का तरीका बताए और मन को श्रेष्ठ महान बनाने का तरीका बताए। वो एक ही है डॉक्टर पूरे ब्रह्मांड का, वो है तथागत सम्मा संबुद्ध भगवान बुद्ध। वो भगवान बुद्ध, वो महा डॉक्टर, महाचिकित्सक, जो डॉक्टर आजकल अभी डॉक्टर परिनिर्वाण हैं, लेकिन उनका धर्म अभी भी जीवित है। जैसे लोग डॉक्टर के पास बीमार पड़ने पे खुद नहीं ठीक करता है, डॉक्टर के पास जाता है, डॉक्टर के पास जाकर दवा मांगता है, बीमार चेक करवाता है। वैसा ही आज हम लोग करना चाहिए, तथागत भगवान बुद्ध के शरण में जाना चाहिए, श्री सद्धर्म के शरण में जाना चाहिए, आर्य महासंघ के शरण में जाना चाहिए। शरण में जाने के बाद, इसके बाद धर्म समझ में आने लगेगा, शील आदि पालन करना आसान है, मुक्ति का रास्ता पे जाना आसान है, मन को करुणावान बनाना आसान है, मन को महान बनाना आसान है। सिर्फ होना चाहिए, क्योंकि डॉक्टर दवा देता है तो विश्वास मन से खाना चाहिए, उसे खाना चाहिए। आजकल लोग खा नहीं रहा है, हाथ में लेके नाच रहा है, कूद रहा है, दौड़ रहा है, कैसे बीमार ठीक होगा? आजकल दवा दवा गोदरेज में है, कबर्ड में है, शरीर के अंदर नहीं है, कैसे ठीक होगा? बीमार बढ़ेगा। वही आजकल लोगों में हो रहा है, दवा को इस्तेमाल नहीं कर रहा है, लोगों को बता रहा है, चिल्ला रहा है, आप खुद इस्तेमाल नहीं कर रहा है। अपना ओपन के धर्म अपना कर देखना चाहिए, अपने जीवन में उतार कर देखना चाहिए, तभी उसका फल मिलेगा, तभी उसका फल मिलेगा। इसलिए आपको करुणावान बनना है तो, और करुणा से भरा मन को बनाना है तो सबसे पहले दिल में करुणा जगाइए।
दिल में करुणा, अपने दिल में करुणा जागने के लिए सबसे पहले जो महाकरुणावान है, जो करुणा का सीमा नहीं है, अनंत करुणा है, अप्रमाण करुणा है, महाकरुणा है, उनके शरण में जाइए, तभी आप महाकरुणा उत्पन्न कर सकते हैं, तभी आप धर्म के रास्ता पे जा सकते हैं, पुण्य कर सकते हैं, खुशी से जीवन बिता सकते हैं। इसलिए हम आपको आशीर्वाद करते हैं कि आपको आज वैशाख पूर्णिमा का दिन पूरा खुशी से धर्म की रास्ता पे जाने के लिए, पुण्य करने के लिए और आज का दिन सुंदर से बिताने के लिए, और ये आजकल पूरा दिन सुंदर से बिताना चाहिए, क्योंकि सम्मा संबुद्ध जन्म लिए आज के दिन। खुशी मनाइए, भगवान बुद्ध को पूजा वंदना कीजिए, परित्राण कीजिए और भगवान बुद्ध का दिया हुआ उपदेश को पालन कीजिए। हम आपको आशीर्वाद करते हैं कि आपको धर्म की रास्ता पे जाने के लिए, पुण्य करने के लिए, खुशी से जीवन बिताने के लिए, उत्तम चार आर्य सत्य बोध करने के लिए आपको भाग्य मिल जाए। नमो बुद्धाय।